बच्चों, लास्ट की वीडियो में मैंने आपको दो वीडियोस ऐसे दिखाए थे जिनमें मैंने Rhyming Words को कवर किया था, लेकिन आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसे Rhyming Words देखेंगे जो उस वीडियोस में कवर नहीं हुए थे। तो चलिए शुरू करते हैं। बॉल, बॉल का मतलब होता है गेंद, जिसकी Rhyming Words होते हैं टॉल, मॉल, फॉल या फिर कॉल। रेट, रेट का मतलब होता है चूहा, इसकी Rhyming Words होते हैं cat, hate, fat, bat. Cell, cell का मतलब होता है कोशिका, जो छोटे-छोटे कण होते हैं। इनकी Rhyming Words होती हैं बेल, वेल, टेल या फिर सेल। डे, डे का मतलब होता है दिन, इसकी Rhyming Words हो सकती हैं वे, से, मे या फिर रे। गोल्ड, गोल्ड का मतलब होता है सोना, इसकी Rhyming Words हो सकती हैं टोल्ड, कोल्ड, फोल्ड या फिर सोल्ड। हॉट, हॉट का मतलब होता है गरम, इसकी Rhyming Words हो सकती हैं नॉट, गॉट, पॉट या फिर कॉट। बोट, बोट का मतलब होता है नाव या फिर जहाज, इसकी Rhyming Words हो सकती हैं कोट, नोट, फ्लोट या फिर रोट। गेट, गेट का मतलब होता है दरवाजा, इसकी Rhyming Words हो सकती हैं रेट, डेट, स्टेट या फिर प्लेट। मैड, मैड का मतलब होता है पागल, इसकी Rhyming Words हो सकती हैं सैड, हैड, लैड, एड या फिर बैड। मनी, मनी का मतलब होता है पैसा, इसकी Rhyming Words हो सकती हैं फनी, सनी या फिर हनी। रेस, रेस का मतलब होता है दौड़, जो लोग दौड़ लगाते हैं, इसकी Rhyming Words हो सकती हैं फेस, केस, स्पेस या फिर ट्रेस। काउ, काउ का मतलब होता है गाय, इसकी Rhyming Words हो सकती हैं हाउ, वाउ, नाउ या फिर पाव। इफेक्ट, इफेक्ट का मतलब होता है प्रभाव, इसकी Rhyming Words हो सकती हैं डिटेक्ट, रिफ्लेक्ट या फिर डायरेक्ट। ड्रॉप, ड्रॉप का मतलब होता है बूंद, इसकी Rhyming Words हो सकती हैं क्रॉप, स्टॉप, टॉप या फिर शॉप। लॉ, लॉ का मतलब होता है सिद्धांत या फिर कानून, इसकी Rhyming Words हो सकती हैं सॉ, जॉ या फिर फ्लॉ।
टुक, टुक का मतलब होता है लिया। इसकी Rhyming Words हो सकती हैं कुक, लुक, हुक या फिर बुक। ट्राई, ट्राई का मतलब होता है कोशिश करना। इसकी Rhyming Words हो सकती हैं स्काई, क्राई, गाय या फिर बाय। कूल, कूल का मतलब होता है ठंडा। इसकी Rhyming Words हो सकती हैं टूल, पूल, फूल या फिर स्कूल। ग्लास, ग्लास का मतलब होता है कांच। इसकी Rhyming Words हो सकती हैं क्लास, मास या फिर ब्रास। स्टार, स्टार, स्टार का मतलब होता है तारे। इसकी Rhyming Words हो सकती हैं जार, कार या फिर फार। तो बच्चों, आज के इस वीडियो में मैंने आपको 20 ऐसे Rhyming Words बताए जो आपके स्कूल्स में, आपके टेक्स्ट बुक में बहुत काम की आती होंगी। एक बात मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा, अगर आपको English से रिलेटेड कोई भी डाउट्स अगर आपके मन में है या फिर आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो मैंने आप लोगों के लिए एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक तैयार किया है, जहां पर उस ग्रुप में सभी बच्चे मुझसे जुड़े हुए हैं। अगर आपको भी उस ग्रुप में जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है, आप उस लिंक से ज्वाइन हो सकते हैं मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में। तो चलिए, धन्यवाद।